मेरे अंदर जो मुस्लिम और इसलाम के लिए कुछ-कुछ गलत फहमया थी, शैदो क्लियर हो गई है जैसे आपने कुरान की कई आयतों के बारे में कहा मैं सोचती हूँ क्यों कि गीता हो, कुरान हो, बाइबल हो कोई भी हो, सब में एक ही बात कॉमन लिखी है कि आप अपने फर्स करते जाओ, छूट मत बोलो, किसी की आंगान हत्या मत करो और जो जैसे की एक बंदे ने बोला कि रिलीजिन की वज़ा से इतने तंगे फसाद हो रहे हैं मुझे नहीं लगता है कि इस वज़ा से, even I agree with you, Dr. Zaki Naik because मैं जहां तक जानती हूँ, मैंने थोड़ा बहुत बढ़ा है इसलाम में नहीं लिखा है, जो हम बोलते हैं ना, कि टेरिरिस आदा से जादा मुसलिम होते हैं नहीं ऐसा नहीं है, इसलाम में लिखा है कि जब आप किसी की बेवज़ा हात्या करते हो, कि तो आप चैद मुसलिम नहीं हो